हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू एसे से किडाइकर्स और इस चैनल पर फिर से आपका बहुत-बहुत स्वागत है थर्ट सिफ्ट का हम लोग देख लेते हैं जी के में क्या कोश्टन सा है और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगा यह आपका फर्स सिफ्ट सेकेंड सिफ्ट और थर्ट सिफ्ट तीनों सिफ्ट का 75 कोश्टन जो है मैं आपको प्रवाइट करने वाला हूं ओके तीनों सिफ्ट का कुछ टाइम लगेंगे एक घंडें गेंदर में मैं वह आपको देदोंगा 75 कोश्टन से यह जो आज हुआ है उसके बाद देखिए चली क्या पूछा अब लोग देख लेते हैं कि आपसे पूछा गया है कि विच कंट्री टॉप ब्रेस्ट फिड़िंग इंडेक्स इन 2020 तो इंडेक्स से ऐसे कुर्शन आए है प्रेस्ट फिडिंग इंडेक्स 2020 में कौण टॉप पे है तो सिरलंका है यह कुर्शन देखे का करवाया वाएट क नेक्स्ट कोर्शन था कि इन विच इयर इंडियन मुस्लिम लीग वास फाउंडेट कब हुआ था इंडियन मुस्लिम लीग फाउंडेट का तो 30 दिसंबर 1906 को हुआ था next question क्या पुछा गया था कि बांकापूर wild life century कहा है situated है ठीक है बांकापूर wild life century कहा है तो ये आपका हो जाता करनाट का okay next question आए वे थे कि how many windows are there in the हवा महल हवा महल में कितने windows है तो 953 है और हवा महल कहा है तो जैपूर में है okay next question पुछा वा था कि fundamental duties taken from the constitution of which country किस country से लिया गया है fundamental duties तो आपको USSR से पुछा गया है तो आप देख लिए कि source of union constitution कहां कहां से है ये भी अब आपके आने वाले है तो इसको साइध हो सके तो करवा दिया जाएगा okay उसके बाद एक next question जो कि current defense में ने करवा है कि रोहतांग tunnel जो है उसका नाम बदल कर क्या हो गया है अब हो गया उसका नया नाम अटरल टरनल ओके अटरल टरनल next question था कि what is the maximum age of the chief justice of India तो 65 years जो है ये इनका age होता है maximum उसके बाद retirement और भी कुछ questions कि जैसे कि ये भी करवाया question है कि who is the winner of Miss World 2019 तो क्या होगा Tony Ann Singh okay कहां की है तो Jamaica की होए next question पुछा गया था कि who is the winner of the novel prize for literature तो Peter Hand के Peter Hand के उनको मिला है novel prize अब देखिए novel prize से question आया है piece से भी आया है question second shift में third में आया है आपको novel prize for literature तो कल वाले में हो सकता है physics chemistry ये सब का आजाएगा उसके बाद जो है आपको इबराहिम लोदी जो है became the sultan of दिल्ली कब बने थे तो 1517 को जो है इबराहिम लोदी became the sultan of दिल्ली अब देखिए ये आपके third shift के कुछ questions हो गया but tension नहीं है next shift में आपको 75 questions मैं दे रहा हूँ एक घंटे के अंदर में और उसके बाद बहुत सारे 3-4 वीडियोस बनेंगे current reference भी देना है CGL और CPO के आपको जो है vocabulary section जो भी आए वे थे idioms, one word substitution synonyms, antonyms और current reference ये सब मेरा target है कि आज आपको provide कर देना है चलिए मिलते हैं आपसे next video में तब तक के लिए all the best